तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने अपने instagram के ऊपर कोई भी स्टोरी पोस्ट करी थी जिसको पोस्ट हुए 24 Hours से ज़्यादा हो चुके हैं और अब वो स्टोरी आपके instagram के ऊपर से रिमूव हो चुकी है, लेकिन आप उस स्टोरी को अभी भी देखना चाहते हो तब वो कैसे देख सकते हो। तो दोस्तों, अपने instagram की स्टोरी को पोस्ट करने के 24 Hours के बाद देखने के लिए सबसे पहले तो आप अपने instagram के ऐप को यहाँ से ओपन कर लीजिए। यहाँ से इसको ओपन करने के बाद सिंपली आप जाइए अपनी फाइल के ऊपर यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद सिंपली फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और आपको देखिए यहाँ पे ऊपर कोने में थ्री लाइन्स का ऑप्शन मिलेगा, आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करिए और आपको देखिए यहाँ पे how you use Instagram के अंदर थर्ड नंबर पे your activity का ऑप्शन मिलेगा। आपने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करिए और आपको देखिए यहाँ पे रिमूव्ड एंड आर्चिव्ड कंटेंट के अंदर सेकंड नंबर पे आर्चिव्ड का ऑप्शन मिलेगा। आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपके सामने यहाँ पे अगर स्टोरी आर्चिव शो होगी तो, तो ठीक है, लेकिन अगर वो शो नहीं हुई तो आपको देखिए यहाँ जहाँ पोस्ट आर्चिव लिखा हुआ है ना, वहाँ जो भी लिखा होगा उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करिएगा। उसके बाद जो है आप फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे स्टोरी आर्चिव का ऑप्शन मिलेगा, आपने सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको आपके instagram की सारी की सारी स्टोरीज यहाँ पे शो हो जाएंगी, जितनी भी स्टोरीज आपने आज तक अपने instagram के ऊपर पोस्ट कर रखी होंगी। जैसे कि आप देखते हैं, आ, मैं यहाँ पे इसको हाइड कर देता हूँ। जैसे मैं जो है ये वाली स्टोरी तभी मैंने पोस्ट कर रखी है, इसको अभी पूरे चौबीस घंटे नहीं हुए हैं, ये आठ बज के बारह मिनट पे पोस्ट करी थी मैंने, शायद आज ही करी है। और उससे पहले वाली स्टोरी दिखाऊँ तो ये भी मैंने बारह साढ़े बारह पे की थी। और एक, एक और कल की वाली स्टोरी है जिसको चौबीस घंटे ज़्यादा हो चुके हैं, तो ये वाली स्टोरी है, ये मैंने पाँच अक्टूबर को करी थी पोस्ट और दस बजे, जिसको अभी चौबीस घंटे ज़्यादा हो चुके हैं। मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे अगर टाइम सॉरी डेट, तो आज सात अक्टूबर है और ये मैंने पाँच अक्टूबर को करी थी दस बजे, तो मतलब कि ज़्यादा ही हो चुकी काफ़ी ज़्यादा। उससे पहले भी छोड़ दिखाता हूँ, ये एक ये वाली स्टोरी है, ये मैंने उससे पहले करी थी, ये छब्बीस तारीख को करी थी मैं, छब्बीस सितंबर को, और ये फिर उससे ही पहले उन्नीस सितंबर को करी थी मैंने। वहीं अगर प्रॉपर डेट के साथ देखनी है तो आपको देखिए यहाँ पे जहाँ स्टोरीज़ का आइकन दिख रहा है उसके आगे आपको कैलेंडर का आइकन दिखेगा। हम सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है, फिर आपको जो है प्रॉपर कैलेंडर के हिसाब से, कैलेंडर की डेट के हिसाब से आपको अपनी स्टोरीज़ यहाँ पे शो हो जाएंगी। जैसे अब देखते हैं, मैं जो है सितंबर ट्वेंटी फोर को मैंने जो है मतलब तीन तारीख को मैंने ये वाली स्टोरी यहाँ पे पोस्ट करी थी जो यहाँ पे शो हो रही है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है आप अपने instagram के ऊपर अपनी आ, किसी भी स्टोरी को जो आपने अपने instagram के ऊपर पोस्ट करी थी 24 Hours के बाद भी देख सकते हो। तो फिर बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.